हे गाइस, कैसे हैं आप सब? motorola ने आज अपनी एक नई सीरीज इंडिया में लॉन्च कर दी है जो कि है Motorola Edge सीरीज। इससे पहले motorola की ई सीरीज आती थी, जी सीरीज थी, उसके बाद एक प्रीमियम सीरीज आपको मिलती थी जिसमें आपको रेजर फोन्स मिलते थे। अब जी सीरीज और प्रीमियम सीरीज के अंदर एक और सीरीज आपको मिलेगी जो कि होगी edge सीरीज। इसी edge सीरीज के अंदर motorola ने आज दो नए स्मार्टफोन्स लॉन्च किए हैं। पहला जिसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वो है edge 20 fusion। इसके बाद दूसरा फोन motorola ने लॉन्च किया है edge 20। अब इसके दो वेरिएंट्स आपको मिलेंगे। मेरे पास है छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट और इसकी प्राइसिंग साढ़े इक्कीस हजार रखी गई है। edge 20 इससे थोड़ा महंगा फोन है, बेहतर फोन है और उसकी प्राइसिंग आपको तीस हजार मिलेगी। इसके अलावा बैंक ऑफर्स जो भी होंगे वो आपको अलग से देखने के लिए मिल जाएंगे। और दोस्तों motorola मेरे हिसाब से एक ऐसा ब्रांड है जो कि कुछ ऐसी चीजें आपको फोन्स में प्रोवाइड करता है जो कि बाकी दूसरे ब्रांड्स नहीं कर पाते हैं, लेकिन motorola ज्यादा फोन्स लॉन्च नहीं करता। तो अब जब ये नया फोन आया है मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं, एक नई सीरीज भी है तो इसके बारे में बहुत सारी डिटेल्स आप, आज आपको बताऊंगा और बताऊंगा कि क्या-क्या नए features अपने साथ ये लेके आता है। तो वीडियो को मिस मत कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और यार हमारे चैनल पर जो लोग वीडियोस देखते हैं उनमें से 98% लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आप लोग वीडियो को लाइक तो बहुत करते हैं, सब्सक्राइब भी कर देंगे तो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं बॉक्स के साथ। बॉक्स के ऊपर moto का लोगो आपको मिल जाएगा, edge 20 fusion है। लोगो के साथ साथ यहाँ पर 5G की ब्रांडिंग और ready for की ब्रांडिंग भी दी गई है। अब ये एक नया फीचर है जिसके बारे में काफी ज्यादा बात इसी वीडियो में हम करने वाले हैं। तो चलिए गाइस देखते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। तो फोन के ऊपर एक स्टिकर लगा है जिसको हम यहाँ पर उतार देते हैं और फोन के ऊपर कवर जो है वो आपको पहले से ही अप्लाई करके दिया गया है, कोई भी स्क्रीन गार्ड यहाँ पर अप्लाइड नहीं है। और कवर की बात करूं तो ये सिलिकॉन वाला केस आपको मिलता है जिसकी क्वालिटी ठीक ठाक आपको मिल जाती है, अंदर थोड़ा सा टेक्सचर है, ज्यादा नहीं है। तो अभी के लिए कवर को साइड में रखते हैं। और फोन की यहां पर अगर मैं बात करूंगा, इस फोन का जो टच करने का फील है वो काफी डिफरेंट सा है। हालांकि मुझे प्लास्टिक फील हो रहा है, लेकिन मतलब एक्चुअली में अगर आप देखेंगे तो नॉर्मल जो दूसरे फोन्स में आपको प्लास्टिक बैग्स मिलते हैं उनसे काफी डिफरेंट और काफी बेहतर सा मुझे लग रहा है अभी के लिए, और काफी लाइट वेट फोन भी है। चलिए अभी के लिए फोन को मैं साइड में रखता हूं, फोन की बात तो हम करेंगे ही। जल्दी से बॉक्स कंटेंट्स आपको यहाँ पर दिखा देता हूं। तो यहाँ पर एक छोटा सा यूजर मैनुअल है। इसके बाद एक चार्जर आपको मिल जाएगा जो कि motorola का टर्बो चार्जर आप बोल सकते हैं, और इसके ऊपर 30 लिखा है और ये एक्चुअली में 30 वोल्ट्स का चार्जर है। और एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पर अगर आप देखेंगे गाइस, इसके ऊपर यूएसबी टाइप सी पोर्ट आपको मिलता है। मतलब इस फोन में आपको पावर डिलीवरी या फिर type C to type C वाली केबल देखने के लिए मिलेगी जो कि बेहतर चार्जिंग का एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करती है। अब चलिए चार्जिंग को भी टेस्ट करेंगे, लेकिन अभी के लिए अगर आप बात करें तो यहां पर आप केबल देख सकते हैं। केबल की क्वालिटी डेफिनेटली काफी अच्छी है और type C to type C cable यहां पर आपको दी गई है। इसके नीचे यहां पर आपको एक सिम ट्रे इजेक्टर पिन मिल जाएगा। चलिए बॉक्स कंटेंट्स को अभी के लिए साइड में करते हैं और वापस से आते हैं फोन के ऊपर। फोन के बारे में दोबारा से बोलना चाहूंगा गाइस कि फोन जो है वो काफी स्लिम फील हो रहा है हाथों में और एक्चुअली में काफी लाइट वेट है। मतलब आजकल कुछ फोन्स काफी हैवी आपको मिलते हैं। ये पांच हजार एम की बैटरी के साथ आता है, फिर भी इसका जो वेट है वो काफी अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, मतलब बिल्कुल भी हैवी मुझे फील नहीं हो रहा। चलिए फोन को टर्न ऑन करता हूं, उसके बाद एक फिजिकल ओवरव्यू यहां पर आपको फोन का दे देता हूं। फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो राइट साइड के ऊपर आपको वॉल्यूम रॉकर्स और पावर की मिल जाएगी और पावर की के अंदर ही फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पर दिया गया है। लेफ्ट साइड के ऊपर आपको एक एक्स्ट्रा बटन मिल जाता है, पावर की और वॉल्यूम रॉकर्स हमने देखा कि दूसरी तरफ है और एक्स्ट्रा बटन मुझे काफी अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर आपको सिम ट्रे मिलेगा। सिम ट्रे की बात करें तो इस फोन में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, मतलब कि आप मेमोरी को एक्सपेंड कर सकते हैं लेकिन उस केस में आप सिर्फ एक ही सिम कार्ड यूज कर पाएंगे। टॉप साइड के ऊपर आपको एक माइक मिल जाता है, तो सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक आपको इस फोन में दिया गया है। और नीचे की तरफ आपको ईयरफोन जैक भी मिल जाता है, जो कि अगेन एक अच्छी चीज है। टाइप सी पोर्ट है, प्राइमरी माइक है और यहाँ पर प्राइमरी लाउड स्पीकर है। अब इस फोन में डुअल स्पीकर्स हैं या नहीं, ये आगे चल के वीडियो में टेस्ट करेंगे। कैमरास की बात करें तो इस फोन का एक बड़ा हाईलाइट, इस फोन में आपको 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिलता है, उसके साथ एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो कि मैक्रो की तरह भी काम करता है। और तीसरा कैमरा यहां पर आपको डेप्थ सेंसिंग के लिए दिया गया है। उसके साथ यहां पर आपको फ्लैश मिल जाएगी और motorola की ब्रांडिंग है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा दिया गया है। तो प्राइमरी कैमरास जो हैं रियर और फ्रंट दोनों तरफ ही आपको काफी हाई रेजोल्यूशन के मिल जाते हैं। और डिस्प्ले की बात करें तो 6.7 इंचेस का AMOLED Display आपको मिलता है, फुल एचडी प्लस डिस्प्ले है, 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और HDR10 को भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर गाइस हमारा फोन जो है वो सेटअप हो चुका है। और first look में अगर आप देखेंगे तो काफी अमेजिंग सा वॉलपेपर यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि AMOLED डिस्प्ले है तो ब्लैक कलर का वॉलपेपर एक्चुअली काफी सुंदर सा दिख रहा है। और यहाँ पर सबसे पहली खास चीज जो आप नोटिस करेंगे कि इस फोन में आपको ऑलमोस्ट स्टॉक एंड्रॉइड जैसा एक्सपीरियंस मिलेगा। इवन अगर आप सेटिंग्स पेज के ऊपर आ जाएंगे या फिर ड्रोर के ऊपर जाएंगे तो आपको फालतू की यहाँ पर ऐप्स देखने के लिए नहीं मिलेंगी, मतलब कि ब्लोटवेयर देखने के लिए नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं सिर्फ गूगल की या फिर motorola की अपनी ऐप्स आपको मिलेंगी। अब moto की ऐप्स की बात करें तो काफी सारे features भी moto प्रोवाइड करता है, तो ये चीजें सबको अच्छी लगती हैं। अगर आप पर्सनलाइज में जाएंगे तो यहाँ पर कुछ features आपको मिल जाएंगे, अगर आप स्टाइल्स में जाएंगे तो कुछ और features आपको मिल जाएंगे, जेस्टर्स में आप जा सकते हैं, काफी सारे डिफरेंट डिफरेंट जेस्टर्स आपको इस फोन में मिल जाते हैं। और गाइज ये सारे features तो आपको पता है कि मैं काफी अच्छे से अपनी टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियो में एक्सप्लेन करने ही वाला हूं, तो वहां पर जरूर से आप उस वीडियो का वेट कीजिएगा। स्टोरेज की अगर आप बात करें तो वन ट्वेंटी एट जीबी में से लगभग इक्कीस जीबी के करीब यूज है, तो लगभग आप समझ सकते हैं कि एक सौ सात जीबी के करीब आपको फ्री स्टोरेज मिलती है। अबाउट फोन में चल जाएंगे तो यहाँ पर आप एंड्रॉइड का वर्जन देख सकते हैं, एंड्रॉइड वर्जन 11 आपको मिलता है। सिक्योरिटी पैच आपको लेटेस्ट यहाँ पर दिया गया है, अगस्त का सिक्योरिटी पैच मिलता है। अब ये एक बहुत ही अच्छी चीज है और ऐसा मुझे डेफिनेटली फील हो रहा है कि 90 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट है वो बाय डिफॉल्ट आपको एनेबल करके ही दिया गया है। सेटिंग्स के अंदर जल्दी से चेक कर लेते हैं, यहाँ पर आपको डिस्प्ले रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाता है और आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट इसको 90 हर्ट्ज के ऊपर ही सेट करके दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी की यहाँ पर अगर आप बात करें गाइस, सबसे पहली चीज आप देख सकते हैं कि आप 4K video इस फोन में प्ले कर सकते हैं यूट्यूब में, और H D R content obviously supported है, HDR10 का सपोर्ट आपको डिस्प्ले में मिलता है। और अगर आप कलर्स देखें गाइस, जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो भी काफी अच्छी है और जो कलर्स हैं वो काफी ज्यादा पंची आपको मिलते हैं। डिस्प्ले पैनल यहाँ पर डेफिनेटली काफी अच्छा दिया गया है। और जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि ये एक 10 बिट डिस्प्ले है तो आप एक बिलियन से ज्यादा कलर्स इसमें देख सकते हैं। और अगर आप व्यूइंग एंगल्स भी देखेंगे तो व्यूइंग एंगल्स क्योंकि एक AMOLED डिस्प्ले है तो काफी अच्छे आपको मिलेंगे। ऑलमोस्ट 90 डिग्रीज तक भी अगर आप रोटेट कर देते हैं डिस्प्ले को, कलर्स बिल्कुल भी डिस्टोर्ट नहीं होते। चलिए साउंड को टेस्ट करने के लिए एनसीएस का एक म्यूजिक यहाँ पर प्ले करते हैं। यहाँ पर गाइस आपको सिंगल स्पीकर मिलता है, मतलब कि सिर्फ नीचे की तरफ यहाँ पर स्पीकर दिया गया है, लेकिन स्पीकर की लाउडनेस काफी अच्छी मुझे लगी और इवन क्वालिटी अच्छी है। हालांकि मैं बोलूंगा कि इस price में अगर आपको डुअल स्पीकर्स दिए जाते तो ज्यादा अच्छा लगता। चलिए गाइस फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक भी जल्दी से टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइस फिंगरप्रिंट सेंसर की स्पीड काफी फास्ट है, मतलब जैसे ही आप टैप करते हैं, हालांकि थोड़ा सा एक एनिमेशन आपको देखने के लिए मिलता है, लेकिन अनलॉक काफी जल्दी हो जाता है। तो अनलॉक स्पीड मैं बोलूंगा कि काफी अच्छी आपको मिल जाती है। और फेस अनलॉक की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले आपको लॉक स्क्रीन देखने के लिए मिलती है, लेकिन उसके बाद फोन तुरंत से अनलॉक हो जाता है। तो फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों की स्पीड ही आपको यहाँ पर काफी अच्छी मिल जाती है। चलिए गाइस यहाँ पर आपको motorola के एक नए फीचर के बारे में बताता हूँ जो कि इन फोन्स में इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसका नाम है ready for. बेसिकली आप अपने फोन की मदद से कंप्यूटर में एक एक्स्ट्रा डिस्प्ले क्रिएट कर सकते हैं और वहां पर फोन की कोई भी एप्लीकेशंस यूज कर सकते हैं। एक एक्सटेंडेड डिस्प्ले जैसा फीचर आपको मिलेगा। स्टार्ट करना बहुत ईजी है, आपको फोन के ऊपर प्ले करना है उसको और आपके पीसी में एक ऐप इंस्टॉल हो जाएगा और उसको अगर आप ओपन करेंगे तो वो जो क्यूआर कोड है वो आपको अपने फोन से स्कैन करना है। इसके बाद एक ऐसा डिस्प्ले या डेस्कटॉप आपको देखने के लिए मिलेगा अपने विंडोज पीसी के ऊपर या फिर जिस भी डिस्प्ले के ऊपर आप इसको लगाना चाहते हैं, और इसके अंदर एक नया विंडोज जैसा प्लेटफॉर्म आपको देखने के लिए मिलेगा। अब यहां पर गाइस आप काफी सारी चीजें कर सकते हैं। यहां पर आप कोई भी ऐप को ओपन कर सकते हैं, आप क्रोम यूज कर सकते हैं, यूट्यूब यूज कर सकते हैं वीडियोस देखने के लिए, मतलब एकदम मक्खन क्वालिटी का कंटेंट चलता है। अगर आप यूट्यूब प्ले करेंगे तो फुल एचडी वीडियोस बहुत ही अच्छी क्वालिटी में चलेंगी। अगर आप इवन किसी और ऐप से यहाँ पर टीवी देखना चाहते हैं या फिर अपनी वीडियोस देखना चाहते हैं, उसके अलावा कोई भी प्रोडक्टिविटी वाली चीजें यूज करना चाहते हैं, आप एमएस ऑफिस का कोई काम करना चाहते हैं, वो सारी चीजें एक डिफरेंट तरीके से इस डेस्कटॉप मोड में कर सकते हैं। मतलब ये फोन जैसा एक्सपीरियंस आपको नहीं लगता, बल्कि एक पीसी जैसा एक्सपीरियंस आपको लगता है।
और इसकी सबसे बड़ी खासियत ये है गाइस कि इसके साथ साथ आप अपने फ़ोन को नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं। मतलब मैंने फ़ोन को यूएसबी केबल के साथ कनेक्ट कर रखा है, वो आपको करके रखना पड़ेगा। अगर आप H20 में ये चीज़ यूज़ करेंगे तो आप वायरलेसली भी यूज़ कर पाएंगे, लेकिन इस फ़ोन में आपको इसको कनेक्ट करके रखना पड़ेगा। लेकिन उसके बिना आप फ़ोन में कॉल्स लीजिए या फिर कोई और एप्लीकेशन को यूज़ कीजिए, उसके अलावा वो सब चीज़ें आप साथ साथ कर सकते हैं। तो बेसिकली पीसी के ऊपर या किसी डिस्प्ले के ऊपर आप अलग से अपने फ़ोन को यूज़ करेंगे और फ़ोन को आप यूज़ कर ही सकते हैं अलग से। गाइस, प्रोसेसर और परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में आपको Mediatek Dimensity 800U मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, 5G processor है। और इस फोन में आपको अंडर सिक्स गीगाहर्ट्ज के सारे 5G बैंड्स मिलते हैं। लेकिन अगर आप परफॉर्मेंस की बात करें, BGMI की बात करें, तो सबसे पहले मैं आपको ग्राफिक्स दिखा देता हूँ, सेटिंग्स दिखा देता हूँ। ये फोन जो है वो मैक्सिमम अभी के लिए स्मूथ प्लस अल्ट्रा सपोर्ट करता है। इससे पहले भी जो मैंने 800U वाले फोन्स देखे हैं उसमें 40 FPS का सपोर्ट ही आपको मिलता है। और चलिए एक एरेना का मैच यहाँ पर मैं आपको खेल के दिखाता हूँ।
Clear! Expired! Nice shot! Dead! No mercy!
गेमिंग परफॉर्मेंस गाइस मुझे इस फोन की थोड़ी एवरेज लगी है। मतलब कभी-कभी मुझे टच लैग या मल्टी टच इश्यूज जैसे ही कुछ मतलब प्रॉब्लम फेस हुई। अब हो सकता है कि वो अपडेट के साथ जल्दी ही फिक्स हो जाएगा, लेकिन गेमिंग के बिना अगर मैं ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करूं, मुझे उसके बिना कभी भी कोई इश्यूज फेस करने को नहीं मिले, कभी भी कोई लैग नहीं हुआ जितना मैंने फोन को यूज किया। और अगर आप इवन देखेंगे मतलब टच भी काफी फास्ट रिस्पॉन्ड करता है। और यहाँ पर अभी अगर हम कैमरा के अंदर चल जाएं गाइस, तो जो इंटरफेस है वो पहले के motorola के फोन्स के जैसे ही आपको मिलेगा। यहाँ पर अल्ट्रा वाइड में स्विच करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उसी के साथ अल्ट्रा वाइड के साथ ही आपको मैक्रो का ऑप्शन भी दिया गया है। वीडियोस मोड में अगर आप आ जाएंगे तो अगेन वीडियोस भी आप मैक्रो और अल्ट्रा वाइड दोनों तरीके से कैप्चर कर सकते हैं। वीडियो के रेजोल्यूशन की अगर आप बात करें तो यहाँ से आपको ऊपर की तरफ स्वाइप करना है और यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं कि फोर के थर्टी एफ पी एस में आप कैप्चर कर सकते हैं। अगर आप 60 पर स्विच करेंगे तो ऑटोमेटिकली फुल एच डी पर चल जाएगा। तो फुल एच डी 60 एफ पी एस या फिर फोर के थर्टी एफ पी एस आप कैप्चर कर सकते हैं। माइक को आप ऑफ कर सकते हैं अगर आप अपनी वीडियोस में ऑडियो रिकॉर्ड नहीं करना चाहते तो वो ऑप्शन यहाँ पर आपको डायरेक्टली मिल जाता है। और काफी सारे नए मोड्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। मतलब कुछ normal modes, portrait mode, night vision mode, ये सब तो आपको मिलते ही हैं, लेकिन उसके साथ काफी सारे और अमेजिंग मोड्स हैं, जैसे कि कटआउट मोड है, स्पोर्ट कलर का मोड है। अगर आप अपनी फोटोज या वीडियोस में सिर्फ एक ही कलर को सेलेक्ट करना चाहते हैं, बाकी सारे कलर्स ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएंगे, तो वो चीज आप कर सकते हैं। उसी के साथ प्रो मोड यहां पर आपको मिल जाता है। डुअल कैप्चर का ऑप्शन है, अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों के एक साथ कैप्चर करना चाहते हैं, इस तरीके से स्प्लिट स्क्रीन में आप कैप्चर कर पाएंगे। और ये जो ऊपर वाले हैं वो फोटोज के मोड हैं। नीचे आपको वीडियोस के लिए भी ये सब features मिल जाते हैं, जिसके डुअल कैप्चर, स्पोर्ट कलर और स्लो मोशन का फीचर भी आपको मिल जाता है। अब स्लो मोशन की आप बात करें तो मैक्सिमम 240 एफपीएस में आप कैप्चर कर सकते हैं और फ्रंट कैमरा से भी स्लो मोशन आप कैप्चर कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा में भी मैक्सिमम आप 240 एफपीएस का स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। वीडियोस की बात करें तो फ्रंट कैमरा का जो रेजोल्यूशन है वो आपको 4K देखने के लिए नहीं मिलेगा, सिर्फ फुल एचडी वीडियोस आप कैप्चर कर पाएंगे 30 एफपीएस के ऊपर। यहाँ पर आप कुछ camera samples देख सकते हैं गाइस, जो कि ऑब्वियसली प्राइमरी कैमरा जो है वो काफी अमेजिंग है, 108 मेगापिक्सल और 32 मेगापिक्सल। तो अच्छी लाइटिंग में अगर आप फोटोज कैप्चर करेंगे तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी आपको मिलेगी। हालांकि लो लाइटिंग में मैंने नोटिस किया है कि थोड़ी सी फोटोज जो है वो मतलब सॉफ्ट आती हैं और उतनी ज़्यादा डिटेल्स आपको नहीं मिलती। और एक और चीज़ जो मैंने नोटिस किया कि फ्रंट कैमरा जो है वो थोड़ा सा रेडिश टिंट ज़्यादा रखता है फोटोज में। अगर आप फेस की फोटोज कैप्चर करते हैं तो थोड़ी सी रेडिश फोटोज आपको मिलती हैं, लेकिन उसके अलावा अगर आप क्वालिटी देखेंगे फोटोज की तो लाइटिंग के हिसाब से अच्छी रहती है। लो लाइटिंग में मुझे लगता है कि थोड़े से कैमरास को और ज़्यादा इन्हेंस किया जा सकता है। हो सकता है आने वाले अपडेट्स के साथ क्वालिटी थोड़ी सी बेहतर आपको मिल जाएगी। अभी के लिए आप देख सकते हैं इस तरीके के सैंपल्स आपको मिल जाते हैं। और एक और खास चीज गाइस, इस फोन में आपको वर्चुअल रैम या फिर रैम बूस्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि आजकल काफी सारे फोन्स में आप देखते हैं। मतलब कि स्टोरेज को यूज करके आप रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं, जो कि काफी सुनने में अजीब सा लगता है। मेरे पास अभी जो वेरिएंट है वो छह जीबी रैम वाला है और इसमें आप 1.5 जीबी रैम को बढ़ा सकते हैं। अभी ये जो ऑप्शन है वो बाय डिफॉल्ट एनेबल रहता है। आप देख सकते हैं रैम बूस्ट एनेबल्ड है और टोटल रैम जो इफेक्टिवली मुझे मिल रही है वो है 7.5 जीबी की। तो यहां पर दोस्तों आपने काफी सारी इंफॉर्मेशन जान ली है Motorola Edge 20 Fusion के बारे में। अब मैं बात करता हूं अपने पर्सनल ओपिनियंस की और एक फाइनल ओपिनियंस की कि क्या आपको इस फोन को मतलब परचेस करना चाहिए या नहीं। तो मेरे हिसाब से पहली चीज जो कि मैंने वीडियो के शुरू में भी बोला था, motorola एक ऐसा ब्रांड है जो कि कुछ चीजें आपको ऐसी प्रोवाइड करता है जो कि कोई दूसरा ब्रांड नहीं करता। जैसे कि इस price रेंज में आपको स्टॉक एंड्रॉइड प्रोवाइड करता है, बहुत ही नेटिव एक्सपीरियंस रहता है, कोई एड्स नहीं आपको मिलेंगी, कोई ब्लोटवेयर नहीं आपको मिलेगा। उसके अलावा बहुत सारी चीजें मैंने आपको वीडियो में बताई, उसके हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से अगर आप मेरे से पूछेंगे भैया ये साढ़े इक्कीस हजार के हिसाब से काफी अच्छा फोन है। इसमें जो AMOLED display है उसकी क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग मुझे लगी, ब्राइटनेस काफी अच्छी है, फोन एनएफसी भी आपको प्रोवाइड कर देता है। तो मतलब काफी सारे बेसिक्स जो हैं वो कवर्ड हैं और उसके ऊपर आपको काफी सारी स्पेशल चीजें दी गई हैं। तो यही था अभी के लिए इस वीडियो में गाइस। आप लोग बताइएगा कि ये फोन कैसा लगा, नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं और बताइएगा कि आप इस फोन को परचेस करने वाले हैं या नहीं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप इस फोन की और वीडियोस देखना चाहते हैं, टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो बहुत जल्दी आएगी और, और भी बहुत सारी वीडियोस आएंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।